जय हिंद प्यारे साथियों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस की न्यू वैकेंसी के बारे में। तो आप सभी को बता दें कि IISC की तरफ से न्यू वैकेंसी निकाली गई है, जिसके लिए ऑल ओवर इंडिया से male and female candidate apply कर सकते हैं। तो आप सभी को पता है कि इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस के बारे में आप सभी जानते होंगे, जो कि आपका बैंगलोर में स्थित है। और सबसे अच्छी बात आप सभी को बता दें कि ये जो जॉब निकाली गई है वो workfromhome रहने वाली है, यानी कि आपको जॉब तो मिल जाएगी बट आपको घर पे बैठ के काम करना है, आपको कहीं ऑफिस वगैरह जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो पूरी जानकारी इस वीडियो में मैं आप सभी को देने वाला हूं कि कैसे आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं और कौन कौन एलिजिबल होगा, क्योंकि आप घर पे बैठ के एक अच्छा खासा अमाउंट कमा सकते हैं। तो ये आपके पास एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। तो वीडियो को आप लास्ट तक ध्यान से जरूर देखें और वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर प्रेस कर लें ताकि फ्यूचर में आने वाली हर एक अपडेट का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहे। आगे बढ़ते हैं और आप सभी को पूरी जानकारी देते हैं। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे आप सभी को सारी चीजें मैं दिखाता चलूंगा। इससे पहले मैं आप सभी को बता दूं कि अगर आप बहुत सारी जॉब्स के लिए अप्लाई करते हो और अगर आपको कोई रिवर्ट बैक नहीं मिलता है तो आपको इस वेबसाइट पे रजिस्ट्रेशन कर लेना चाहिए, जहां से आपको one of the best job मिल सकती है, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। तो यहाँ पे केवल आपको रजिस्टर नाउ का ऑप्शन दिखता है, तो रजिस्टर नाउ पे आपको यहाँ पे क्लिक कर लेना है और नया पेज आपके सामने एक ओपन हो जाता है। तो थोड़ा सा टाइम ले सकता है, जिसमें आपको अपनी बेसिक डिटेल्स फिल कर देनी है और अपना रिज्यूमे यहाँ पे अपलोड कर देना है। अगर आप चाहें तो गूगल के साथ भी अपना अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं और ये अकाउंट आपका फ्री में क्रिएट हो जाता है। इसका सबसे अच्छा बेनिफिट ये है कि आपकी क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया के अकॉर्डिंग आपको डायरेक्टली मेल आईडी पे जॉब अपडेट भेजता है, जिसके लिए आप अप्लाई करते हैं तो आपको रिवर्ट बैक मिलने के चांसेस ज्यादा होते हैं। तो इसलिए आप इस वेबसाइट पे रजिस्ट्रेशन जरूर कर लेना, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, क्योंकि अभी ये सर्विस फ्री है तो मैं चाहता हूं कि अपने ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइबर इस सर्विस का बेनिफिट लें और जॉब ले लें। तो यहाँ पे ये चीज क्लियर हो गई। इसके अलावा अगर यहाँ पे बात करें कि इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस की वैकेंसी के बारे में, तो आप सभी को बता दें कि इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस की तरफ से इंटरेस्टेड एलिजिबल कैंडिडेट के लिए 2023 के लिए न्यू वैकेंसी निकाली है, जिसमें टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी की बात करें तो 3500 प्लस यहाँ पे वैकेंसीज हैं और दो पोस्ट आपकी रहेंगी। एक आपका रहेगा speech recording and the transcription और नंबर सेकंड आपकी जो पोस्ट है वो है कंटेंट राइटर। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे दो पोस्ट आपको दिख रही होंगी, थोड़ी सी साइड में है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की अगर मैं बात करूं तो ऐसे कैंडिडेट जिसकी एज 18 से 45 साल के बीच में है वो सभी कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। Education qualification twelfth pass and graduate pass candidate इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे क्या है, proficiency in local language the Indian language. तो यहाँ पे सबसे अच्छी बात यह है कि आपको इंडियन लैंग्वेज आनी चाहिए। बहुत सारी भाषाओं के ऑप्शन आपको दिए जाते हैं, ये भाषाएं आपको आनी चाहिए, वो अभी मैं आपको क्लियर कर दूंगा। साथ ही में यहाँ पे कंप्यूटर की नॉलेज आपको होनी चाहिए, कोई भी फ्रेशर कैंडिडेट अप्लाई कर सकता है। workfromhome जॉब आपकी रहती है। सैलरी आपको मिलती है यहाँ पे बारह हजार से लेके पंद्रह हजार, यानी कि मिनिमम आपकी दस हजार से यहाँ पे आपकी सैलरी स्टार्ट हो जाती है और पंद्रह हजार तक आपकी सैलरी जाती है। सिलेक्शन प्रोसेस बहुत ही इजी है, केवल नॉर्मल आपका इंटरव्यू होता है, वो भी कॉल वगैरह पे आपका इंटरव्यू हो जाता है और इसके बाद आप ज्वाइन कर लेते हैं। कोई एप्लीकेशन फीस नहीं है, फ्री में आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे आपको लास्ट डेट वगैरह भी दे दी गई है। यहाँ पे छह सितंबर से इसके ऑनलाइन अप्लाई फॉर्म स्टार्ट हो गए हैं, सेवंथ ऑफ अक्टूबर तक आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो बिना देरी के आप इसके लिए अप्लाई कर दें। अब बात आती है अप्लाई करने की, तो अप्लाई करने के लिए आपको एक वेबसाइट सर्च कर लेनी है जो कि आपको स्क्रीन पे दिख रही होगी, study for dreams dot in. इसे आप सर्च कर लेना या लिंक भी मैं आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा। तो वहां पे जैसे ही आप पहुंचेंगे तो आप सर्च कर लेना, आपको ये नोटिफिकेशन मिल जाएगा, IISC आप सर्च कर लेना। फिर नीचे आपको कुछ इंपॉर्टेंट लिंक्स मिल जाएंगी, स्पीच रिकॉर्डिंग अंदर ट्रांसक्रिप्शन या कंटेंट राइटर। तो दोनों आपको ऑप्शन दिए गए हैं। जैसे कंटेंट राइटर पर मैं क्लिक करता हूं तो देखिए कंटेंट राइटर पर मैंने क्लिक किया है, अभी आपके सामने कंटेंट राइटर की जो वैकेंसी निकली है वो वैकेंसी वाला पेज यहाँ पे ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आप सभी को दिखा रहा है। तो यहाँ पे जो वैकेंसी है वो देख सकते हैं, job profile name content writer, part time आपकी जॉब है। सबसे अच्छी बात है तीन चार घंटे आपको काम करना और डेली के आपको यहाँ पे जितना आप काम करते हैं उसके अकॉर्डिंग पैसे मिल जाते हैं। मिनिमम आपको दस हजार रुपए पर मंथ मिल जाते हैं। साथ ही में क्वालिफिकेशन देख सकते हैं और जॉब लोकेशन दिख रही है, this work can be done from anywhere. आप कहीं पे भी हो, स्कूल में, कॉलेज में या अपने किसी काम पे अगर वहां से भी कर सकते हैं तो आपके लिए बढ़िया चीज यहाँ पे रहेगी। पार्ट टाइम जॉब है, कोई भी under graduate and graduate candidate apply कर सकते हैं, फ्रेशर एंड एक्सपीरियंस दोनों कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। अब यहाँ पे सैलरी देख सकते हैं दस हजार रुपए पर मंथ आपको मिल जाएगा। जॉब डिस्क्रिप्शन में आपको बता दिया कि क्या क्या आपको करना है। यहाँ पे आप देखेंगे कि इंग्लिश लैंग्वेज आप सभी को आनी चाहिए, check the quality of writing providing आप सभी को बोला गया है। इसके अलावा और भी बहुत सारी जॉब्स आपको देख, देखने के लिए मिल जाएंगी। Every day you have to dedicate two three hours to writing, तो यहाँ पे दो तीन घंटे आपको काम करना होगा। सिलेक्शन प्रोसेस देख सकते हैं, यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो selection of the writer will happen through the pilot writing task related to this project. तो यहाँ पे क्या है, जब आपका सिलेक्शन होता है तो आपको एक पायलट राइटिंग टास्क दिया जाता है, उस टास्क को कंप्लीट करने के बाद आपको जॉब मिल जाती है। अगर यहाँ पे मैं बात करूं तो देखिए आप इसकी वेबसाइट पे जाके क्लिक करेंगे तो यहाँ पे नीचे क्या है, click here to download notification पे आपको क्लिक कर देना है। इससे आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे रीडायरेक्ट हो जाएंगे। अब यहाँ पे ऑफिशियल वेबसाइट पे रीडायरेक्ट हो गए। यहाँ पे आप जनरल ओपनिंग देख सकते हैं जो वैकेंसी अभी निकाली हुई है। यहाँ पे भी होता है लैंग्वेज एक्सपर्ट की भी वैकेंसी निकाली जाती है, बट करंटली not hiring है। अब हो सकता है कि एक दो दिन बाद यहाँ पे आपकी ओपन हो जाए तो इसके बाद अप्लाई कर सकते हैं। सेंटेंस ट्रांसलेशन की भी वैकेंसी निकाली जाती है, इसके अकॉर्डिंग यहाँ पे काफी सारी वैकेंसी निकाली जाती है, तो आप इन वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब अगर आगे बात करें तो देखिए यहाँ पे और चीजें भी मैं आपको थोड़ा सा क्लियर कर देता हूँ जिससे कि और भी चीजें आपको क्लियर हो जाए। जैसे कंटेंट राइटर पे आपने क्लिक किया तो अप्लाई करने का प्रोसेस कहाँ है और कैसे आपको अप्लाई करना है। ऐसे लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दी, उस पर क्लिक करेंगे, वेबसाइट पे क्लिक करेंगे तो आपका हो जाएगा।
Click here to apply now पे आपको क्लिक करना होता है। तो click here to apply now जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये वाला डिटेल आपके सामने ओपन हो जाएगी, जिसमें अपनी ईमेल आईडी आपको फिल कर देनी है और उसके बाद नेक्स्ट करके आपको अपनी क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया और आपकी जो डिटेल्स है वो डिटेल्स आपको फिल करनी है और अपना जो फॉर्म है वो सबमिट कर देना है। इस तरीके से क्या है कि आपका जो फॉर्म है वो यहाँ पे सबमिट हो जाता है। बहुत ही सिंपल प्रोसेस है। तो इस प्रोसेस को फॉलो करके आप जिस जिस पोस्ट के लिए चाहें उस पोस्ट के लिए यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो दोनों पोस्ट का मैंने आप सभी को बता दिया। अब जिस पोस्ट को जिस पोस्ट के लिए आपको ठीक लगता है आप उस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। बट यहाँ पे सबसे अच्छी बात देख ही सकते हैं, भारतीय विज्ञान संस्थान की तरफ से वैकेंसी निकाली गई है। तो यहाँ पे आपके पास क्या क्या होना चाहिए वो सारी चीजें आप सभी को बता दी गई है। तो आप यहाँ पे सारी चीजें एक बार चेकआउट कर लें और उसके बाद अप्लाई कर दें। बाकी का यहाँ पे ट्रांसलेशन जो एक्सपर्ट की वैकेंसी होती है वो भी निकाली जाती है, तो वो एक दो दिन बाद आप चेकआउट कर सकते हैं। हो सकता है कि उसके लिए भी अप्लाई होना स्टार्ट यहाँ पे हो जाए, तो आप इसके अकॉर्डिंग यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे। अब देखो अप्लाई करने का एक और छोटा सा प्रोसेस मैं आपको बता देता हूं। यहाँ पे क्या है, गूगल ब्राउजर में आप सर्च कर लेना study for dreams dot in. आप सर्च करोगे सबसे ऊपर आपको study for dreams learn for future इस तरीके से देखने के लिए मिल जाएगा। तो यहाँ पे अगर आप क्लिक करोगे तो सबसे पहले देख सकते हैं IISc नई भर्ती आपको देखने के लिए मिल जाएगी। नहीं मिले तो राइट साइड में टॉप में एक सर्च का बटन दे रखा है, यहाँ पे भी अगर आप IISC अगर सर्च करोगे तो आपको ये देखने के लिए मिल जाएगी। तो यहाँ पे सिंपल सर्च कर देना। सर्च करने के बाद जो भी नोटिफिकेशन आपके सामने फर्स्ट वाला आता है इस नोटिफिकेशन पे आप क्लिक कर लो। तो यहाँ पे नोटिफिकेशन पे क्लिक करोगे तो इसका जो डिटेल नोटिफिकेशन है वो आपके सामने ओपन हो जाएगा। इसका डिटेल नोटिफिकेशन यहाँ पे ओपन हो चुका है और डिटेल नोटिफिकेशन में आप सारी चीजों को चेकआउट कर लेना और नीचे स्क्रॉल डाउन करके आपको अप्लाई करने की लिंक मैंने दे दी है। उम्मीद करता हूं कि सभी को यहाँ पे ये क्लियर हो गया होगा। साथ ही में स्टार्टिंग में मैंने जैसे बताया था कि अगर आप बहुत सारी जॉब्स के लिए अप्लाई कर रहे हैं बट अगर आपको कोई रिवर्ट बैक नहीं आ रहा है तो यहाँ पे ये जो वेबसाइट आप सभी को दिख रही है आपको इस वाले पेज पे रजिस्ट्रेशन कर लेना है। इसका लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। ये फ्री में आपको जॉब अपडेट देता है और ऐसी जॉब अपडेट देगा जो आपकी क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया से मैच हो रही हो, जिसके लिए आपको रिवर्ट बैक मिलने की पॉसिबिलिटी बहुत ज्यादा होती है। तो यहां से आपको one of the best MNC company में जॉब मिल सकती है। तो यहाँ पे आप जरूर ट्राई करें, पूरी सर्विस फ्री है, कोई भी चार्जेस वगैरह आपको नहीं देने हैं। तो लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो I hope ये जो आपकी इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस की तरफ से जो आपकी वैकेंसी निकाली है इसकी पूरी इंफॉर्मेशन आपको क्लियर होगी होगी। फिर भी अगर कोई डाउट एंड क्वेरी है तो आप टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहां पे भी मैं लिंक आपको प्रोवाइड करा दूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल के लिए बस इतना ही। So thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।